आपको केवल यही करना है कि आप एक पूर्ण विक्सित जीवन के रूप में उपर उठें और चमकें क्योंकि जब आप बहुत अच्छा कर रहे होते हैं तो आप वही करेंगे जिसकी जरूरत है तब वो नहीं पूछेंगे सुबह उठने के बाद मैं कैसे प्रेरित रहूँ आपको एक प्रेरित व्यक्ति नहीं होना चाहिए आम तोर पर जब हम किसी को प्रेरित हुआ कहते हैं तो इसका मतलब होता है उनका अपना कोई अजंडा है जीवन का कोई अजंडा नहीं है ये आपके लिए एक पूर्ण विक्सित जीवन होना है एक जिंगूर पूर्ण विक्सित जिंगूर होने की कोशिश कर रहा है एक केंचवा पूर्ण विक्सित केंचवा होने की कोशिश कर रहा है एक पक्षी पूर्ण विक्सित पक्षी होने की कोशिश कर रहा है, एक पेड़ पूर्ण विक्सित पेड़ होने की कोशिश कर रहा है, एक मनुष्य को भी पूर्ण विक्सित मनुष्य होने के लिए प्रयास करना चाहिए, हमारा बस यही काम है, पर हम में से हर कोई अपना आया ना? वो कहा है? वो सारे लोग, आपको लगता है वो सभी मूर्क थे? वो सभी मूर्क थे और वो मर गये. कैसा है? नहीं, वो भी आपकी ही तरह थे. शायद वो भी अधिकारी रहे हों, शायद वो राजा रहे हों, आपसे भी बढ़ कर. हर तरह की चीजें. अब सब उपर की मिट्टी बन जाएगा. बस थोड़ा सा समय और जीवन एक छोटी सी चिंगारी है. आपका बेटा कितना बड़ा है, सर? 25? तो 27 साल पहले वो कहां था, सर? तो अगर कोई यहां नहीं है, तो हम कहते हैं कि वो मर चुके हैं, है ना? 27 साल पहले वो मर चुका था. हम उसे 100 साल देंगे, सर. 80 साल बाद, वो फिर से मर जाएगा. हूँ? आया ना? तो 27 साल पहले वो कितने समय तक मरा रहा था, सर? हूँ? लंबे समय तक. तो 85 साल या 80 साल बाद, वो कितने समय तक मरा रहेगा, सर? बहुत लंबे समय तक? तो हम सभी बहुत लंबे समय तक मरे रहेंगे. हम बहुत ही थोड़े समय के लिए जीवित हैं. हाँ? बहुत ही थोड़ा सा समय हैं. मैं चाहता हूँ, आप इसकी और इस त्रिष्टिकोंड से देखें. आप कितने समय तक मरे रहेंगे? आप कलपना नहीं कर सकते. तो मान लीजिए, हम 10,000 साल तक या 1,000,000 साल या 10,000,000 साल तक मरे रहते हैं. ठीक है? उसके तुलना में आप कितने समय तक जीवित हैं? बहुत-बहुत छोटे समय तक. जिसे आप जीवन कहते हैं, वो एक छोटी से चिंगारी है. आपको अकेली चीज यही करनी है, कि आप उठें और एक पूर्ण विक्सित जीवन के रूप में प्रकाशित हों. जब हमारे आस पास किसी चीज की जरूरत होगी, तो हम स्वाभाविक रूप से उसे करेंगे. क्योंकि जब आप अद्भुत रूप से अच्छा कर रहे होते हैं, तो आप वही करेंगे जिसकी जरूरत है, है ना? जब आप दुखी होंगे, तब आप प्रेरित होंगे, हाँ? मुझे होते हैं, ये कितना मुश्किल है, इसलिए अपने बच्चों को किसी चीज से प्रेरित होना मत सिखाइए, ये सारी बगवास पश्चिम से आ रही है, ये सभी सेल्फ हेल्प किताबें, खुद को प्रेरित कीजिए, आत्म विश्वास पैदा कीजिए, अपने आप पर यकीन कीजिए, आपने भगवान पर यकीन किया और इस दुनिया को इस हद तक नश्ट कर दिया, अब आप खुद पर यकीन करते हैं, आप क्या करेंगे? ये सारा कच्रा पश्चिम से आ रहा है, आपको प्रेरित होने की जरूरत नहीं है, आपको बस इतना देखना है, कि अभी ये अपने पूर्ण संभव स्तर पर कैसे हो, अगर ये पूर्ण रूप से जीवित है, तो ये वो सब करेगा जो ये कर सकता है, है ना? जो ये नहीं कर सकता, उसे ये वैसे भी नहीं करेगा, अगर आप सुबह किसी पक्षी को देखें, यहाँ पक्षी हैं, आप जानते हैं, आप कहां से आ हैं, सर, दिल्ली, तमिलनाटू, चन्नाई, चन्नाई कव्वे को छोड़ कर शायद वहाँ कोई पक्षी नहीं है, तो अगर यहाँ आप कोई पक्षी देखते हैं, सर, छोटा पक्षी, सुबह में, ये वो सब कुछ कर रहा होता है, जो ये कर सकता है, है ना, हलो, वो सब कुछ जो ये कर सकता है, वो कुछ नहीं छोड़ेगा, आपको बस यहीं करना है, वो सब कुछ जो आप कर सकते हैं, आप हमें वो करना चाहिए जो हम कर सकते हैं जो हम नहीं कर सकते वो कोई माइने नहीं रखता जो हम कर सकते हैं वो जरूर होना चाहिए इसके लिए आपको बस यही समझने की जरूरत है कि जीवन एक छोटी सी चिंगारी है यह बस बुबुबुब और खत्म आपको समझ आए कि क्या हो रहा है, उससे पहले ही आप जा चुके होते हैं जब तक आप दुखी ना हो, दुखी लोगों का जीवन बहुत लंबा होता है सिर्फ उन्हें लगता है कि जीवन लंबा है अगर आप बहुत खोश हैं, तो पुफ इससे पहले कि आप जाने कि क्या हो रहा है, ये खत्म हो जाएगा क्या आपने किसी खास दिन के और ध्यान दिया है, आप बहुत खुश थे 24 घंटे यूँ ही निकल जाते हैं, थोड़े दुखी, 24 घंटे 10,000 साल जैसे लगते हैं, हाया ना इसलिए समय बहुत रिलेटिव या सापेक शनुभव है, पर अगर आप इससे तुलना करते हैं कि आप कितने समय तक मरे रहेंगे, आप लाखों सालों तक मरे रहेंगे, आप बस थोड़ा सा ही जीवित रहें, इस बार किसी भी चीज से प्रेरित मत होईए, आपको बस यही करना है कि आपको एक पूर्ण विक्सिट जीवन बनना चाहिए, पचीस साल का लड़का उसे एक प्रेरित मनुष्य नहीं बनना चाहिए, उसे सिर्फ जीवन का एक विसफोट होना चाहिए, उसके बाद वो नहीं पूछेगा, मैं सुभा उटने पर प्रेरित कैसे महसूस क करते हैं, और नशीली चीजें वगर, सब कुछ, आम तोर पर शरीर मरना चाहता है, यह जीवत नहीं रहना चाहता, लोग, आपको पता है, यह सब कुछ पश्चिम से है, लोगों ने इस संस्कृति का निर्मान किया, वो क्या है, भगवान का शुक्र है, आज शुक्रवार ह आकड़े दर्शाते हैं, सत्तर प्रतिशत अमेरिकी अपने काम से नफरत करते हैं, ना पसंद नहीं, बलकि घ्रणा पांच दिनों तक अगर आप कुछ हैसा करते हैं, तो मुझे नहीं पता कि आप वीकेंड का आनन्द कैसे उठाते हैं, वीकेंड में सिर्फ इतना होता है, कि आप बेहोशी के हालत में होते हैं, या तो आप शराप पिये होते हैं, या ड्रग्स लिये होते हैं, या किसी इसमें लिप्त होते हैं, ठीक है, उसके परे कोई बड़ा आनन नहीं घटित हो रहा है, हाया ना, 70% लोग अपने काम से नफरत करते हैं, आप इस तरह कैसे जी सकते हैं, आखिर आप ऐसी कोई चीज क्यों कर रहे हैं, जिससे आप नफरत करते हैं, सबसे पहली बात, अगर करना चाहिए, कोई ने कोई उसे हमेशा करेगा, हलो, कोई मेरे पास आता है, वो एक मल्टिनेशनल कंपनी को चलाते हैं, एक वैश्विक CEO, वो एक परिशान अवस्था में आते हैं और सद्गुरू, मैं इसे सहन नहीं कर सकता, वो हर रोज मुझ पर बहुत ज़्यादा आप डाल रहे हैं, मैं इसे नहीं संभाल सकता, तो मैंने उनके और देखा, अपने हाथ उठाए और कहा, आपको काम से निकाल दिया जाए, ओ, सद्गुरू, सद्गुरू, आप क्या कह रहे हैं, मैंने का, आरे, आप कितना ज्यादा कश्ट उठा रहे हैं, इसका क्या अगर आपको निकाल दिया जाता है, तो कम से कम आप समुदर के नारे टहल सकते हैं। शायद कोई और इस काम को आपसे थोड़ी ज़्यादा खुशी से करें। क्या आपको लगता है आप ही धर्ती को घुमा रहे हैं। हलो। तकलीफ क्या है, क्या आप इसे सूरज के चारो और घुमा रहे हैं। सब कुछ मुफ्त है, है ना। हलो। सब कुछ मुफ्त है, आपको बस एक पूर्ण विक्सित जीवन बनना है। अपने आपको बहुत ज्यादा धार्णाओं, दर्शनों, मान्यताओं, बेतु के विचारों और भावनाओं से बांध कर, आप जो हैं उससे कम मत हो ये। नहीं, आप जो हो सकते हैं उससे कम कभी नहीं होना चाहिए। आपको किसी दूसरे जतना अच्छा नहीं बनना है, और आप कभी हो भी नहीं सकते, क्योंकि सभी अलग हैं, पर आप जो हो सकते हैं, उससे कम नहीं होना चाहिए। तो आपको इसके लिए प्रेणना की जरूरत नहीं है। आपको जीवनतता की जरूरत है। पचीस के उम्र में अगर आप बहुत जीवन्त नहीं है, तो आपको थोड़े साहरी की जरूरत है, चन्नाई, आम तोर पर सुबा सुबा जीवन्त होता है, ये बैंगलोर की तरह नहीं है, बैंगलोर दस बजे उठता है, चन्नाई आम तोर पर सुबा पांच बजे से ही जीव इसलिए अपने बच्चों को प्रेरित मत कीजिए, ये ज़रूरी नहीं है, आपको देखना है कि वो कैसे आनंद पून और जीवन रहते हैं, इसमें उनका शरीर और उनकी बुद्धी सबसे अच्छे तरीके से काम करेंगे, अरे क्या वो बस खुश रहेंगे और कुछ नहीं क करेंगे, आप मुझे बताइए, आप खुश होते हैं तब ज्यादा करने को इच्छुक होते हैं, या दुखी होते हैं तब, जब आप खुश होते हैं, तब जिसकी भी जरूरत होती है, आप उसे करने को तैयार होते हैं, है ना, जब आप बहुत खुश होते हैं, तो आप कि ज़रूरत है उसे करेंगे, है न, जब आप नाखोश होते हैं, ओ, आप से कोई काम करवाना कितना मुश्किल है, हाया न, तो एक पत्नी ने अपने पती को टेलिग्राम भेजा, जो एक तीन महिने की ट्रेनिंग पर था, आई-ए-स, उसने एक टेलिग्राम भेजा, चिंता करनी शुरू कर दीजिये, बागी समचार खक में लिखूंगी, खुद के साथ ऐसा मत कीजिये, पचीस की उम्र में आप चिंता करनी शुरू कर दीजिये, बागी सब पीछे आ जाएगा, अगर आपको तनाव, बेचैनी महसूस हो रही है, तो आपकी अपनी बुद्धी आपके खिलाफ हो गई है, अगर आप ये समझते हैं कि सारा मानवी अनुभव भीतर से आ रहा है, तो आप खुद को पूर्नता की और कैसे नहीं ले जा सकते, इनर इंजिनेरिंग का वास्तावेकर्थ है, खुद को ऐसी अवस्था में ले कराना, जहां मनुष्य होने की आपकी सारी ख्रमताएं आपके लिए काम करती हूँ.